अपनी परेशानियों की वजह दूसरों को मानने से आपकी परेशानी कभी कम नहीं हो सकती। आपको हमेशा ये सोचना है, अगर कभी भी प्रॉब्लम में हो, कि आपके अंदर क्या एबिलिटी है कि आप उस प्रॉब्लम से बाहर निकल पाए। और जिस दिन आप अपने आप को पहचान गए ना, उस दिन आपके लाइफ में प्रॉब्लम तो सबके लाइफ में आती है, लेकिन सबसे बड़ी बात है आप उस प्रॉब्लम को झेलने में माहिर हो जाएंगे और आप एक समय ऐसे स्टेज में पहुंचेंगे जहां पर एक सक्सेसफुल पर्सन को आप खड़े होते हुए देखते हैं। तो जो भी चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आपको मिलता रहे। और इस क्लास का पूरा का पूरा pdf success key98.in से आप सभी को मिल जाएगा। और आज कवर करने वाले हैं हम सभी 29 सितंबर की important current affairs. उसके पहले मैं आप सभी को बोल दूं, आज दोपहर में 3 बजे स्पेशल अनाउंसमेंट करने वाले हूं पूरे हफ्ते भर के क्लास को लेकर। तो देख लीजिएगा किस दिन आपका कौन सा चैप्टर आपका कंप्लीट करवाया जाएगा। तो 3 बजे टाइमिंग याद रखिएगा, आप सभी के बीच Successkey98 पर लाइव आने वाले हैं। ठीक है, तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने कितने रुपए की वार्षिक सहायता की घोषणा की है? किसके लिए? जो भी ट्रिपल तलाक के पीड़ित हैं उनके लिए। तो यह घोषणा किया गया है आपका उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, यानी जो भी ट्रिपल तलाक की पीड़ित है ना, उनको वार्षिक 6000 रुपए का जो है वो सहायता दिया जाएगा। और उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो आनंदीबेन पटेल, कैपिटल लखनऊ, और वहां के मुख्यमंत्री कौन है? तो वो है आपकी योगी आदित्यनाथ। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, यूएनसीटीएडी इस एजेंसी के द्वारा आपको बताना है करंट ईयर 2019 में जो इंडिया का जीडीपी ग्रोथ है वो कितना रहने वाला है, ये आपको बताना है। और उनके अनुसार जो दर रहने वाला है वो रहने वाला है आपका 6%। और अच्छा, यूएनसीटीएडी का फुल फॉर्म क्या है? तो United Nation Conference on Trade and Development. और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है यह भी याद रखिएगा, जेनेवा स्विट्जरलैंड में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी यानी सीओएससी यानी chairman of chief of staff committee के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया है, यानी किसे अपॉइंटेड किया गया है, उनका नाम आपको बताना है। और ये अपॉइंटेड किया गया है आपका general Bipin Rawat, option number A. ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, पीटर मैकलर पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में इससे बहुत बार क्वेश्चन बन चुका है और दोबारा फिर से बनेगा, तो याद रखिएगा उनका नाम क्या है। उनका नाम है आपका Paolo Borrometi. Option number B जो है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। जो शख्स आपको यहां पर फोटो में दिखाई दे रहा है ना, इन्हीं का नाम है आपका पवालो बोरोमेटी, जिनको अवार्ड मिला है 2019 का पीटर मैकलर पुरस्कार। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है कि एक किताब लिखा गया है, उस किताब का नाम क्या है? तो उस किताब का नाम है आपका रीसेट, रिजेक्टिंग लिखा है यहां पर, रिगेनिंग होगा, इसको आप सही कर लीजिएगा। रिगेनिंग इंडियाज इकोनॉमिक लेगेसी के लेखक कौन है? इस किताब के लेखक कौन है? और इस किताब के लेखक है आपका सुब्रमण्यम स्वामी। और इस किताब में बताया गया है कि जो इंडिया का इकोनॉमिक बहुत बुरी तरह से गिर रहा है ना, उसको कैसे ठीक किया जाए, उसको फिर से ट्रैक पर कैसे लेकर आया जाए, सरकार क्या काम नहीं कर रही है जो उनको काम करना चाहिए था इंडिया के इकोनॉमिक को लेकर। पूरा चर्चा किया गया है कि जो सरकार को मेन मुद्दा पर ध्यान देना चाहिए था, सरकार एक्चुअल में उस पर ध्यान नहीं दे रही है। ये सब मुद्दों के बारे में इस किताब में लिखा गया है। और आप फोटो में देख पा रहे होंगे किताब का जो है वो आपका कवर पिक है। और ये किताब किसके द्वारा लिखा गया है? सुब्रमण्यम स्वामी के द्वारा। आप इनका फोटो भी देख पा रहे होंगे। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है कि किस भारतीय जोड़ी ने विश्व टीम स्नूकर 2019 का खिताब जीता है? आपको फोटो में भी दिखाई दे रहा होगा उस स्नूकर गेम किसको बोलते हैं, और फोटो में कौन-कौन दिखाई दे रहा है आपको, तो पंकज अडवाणी और आदित्य मेहता, दोनों व्यक्ति का आपका नाम है। यानी विजेता कौन है? तो ऑप्शन नंबर आपका सी, पंकज अडवाणी और आदित्य मेहता। ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, जो गणित के प्रोफेसर थे जिनका हाल फिलहाल में निधन हो गया है, उनका नाम बताना है आपको। और ये किस विश्वविद्यालय के गणित के प्रोफेसर थे? तो उस उस विश्वविद्यालय का नाम था रोड आइसलैंड। ठीक है, और उनका नाम क्या था? जो फोटो में आपको दिखाई दे रहे हैं वो यही प्रोफेसर थे मैथ के, और उनका नाम था doctor Dilip Datta. Option number जो सी है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, वरिष्ठ वरिष्ठ पत्रकार और रेमन मैग्सेसे अवार्डी को बेंगलुरु में पहला गौरी लंकेश स्मारक पुरस्कार दिया गया है, उनका नाम क्या है? आपको फोटो में दिखाई दे रहा होगा उस शख्स का नाम जो आपके लिए अक्सर लड़ते हैं, खास कर कर स्टूडेंट तो इनको बहुत ज्यादा पसंद करते हैं क्योंकि ये उनका आवाज उठाते हैं सरकार तक। अब अगर आप टीवी में देखोगे तो आपको हिंदू मुस्लिम डिबेट बहुत मिलेगा, लेकिन ये शख्स वो है जो आपको कोई भी अगर आप नॉर्मल सा बात है, अगर आप रेलवे की भी तैयारी कर रहे हैं, रेलवे का एग्जाम का रिजल्ट नहीं आ रहा है, आप देखते होंगे ये आपका मुद्दा सरकार तक उठाते होंगे। और सभी जानते हैं स्टूडेंट के दिल्ली मुखर्जी नगर में तो इनको बहुत पॉपुलर है, नाम क्या है आपका? रवीश कुमार। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे, और हाँ याद रखिएगा एक क्वेश्चन और मैं लिख कर बोल दे रहा हूं गारंटी के साथ, एग्जाम में ये क्वेश्चन 110% बनेगा। रेमन मैग्सेसे अवार्ड 2019 का किसको दिया गया है? अगर नहीं बना तो मैं पढ़ाना छोड़ दूंगा, इतना बोल दे रहा हूं। एग्जाम में बनेगा ही बनेगा ये प्रश्न, गारंटी है। तो याद रखिएगा रवीश कुमार को मिला है 19 का। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सब प्रश्न हमारे सामने, सरकार ने दो साल के लिए किसकी अवधि बढ़ा दी है प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार के रूप में, उनका नाम बताना है। और आपको जो फोटो में शख्स दिखाई दे रहा है वो वही शख्स का दो साल की अवधि जो है और बढ़ा दी गई है। इनका नाम है आपका विवेक देबरॉय। ऑप्शन नंबर पहला जो है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, दुनिया का पहला ऊंट अस्पताल जिसे कभी-कभी समाचारों में देखा जाता है, ये कहां पर स्थित है? और ये स्थित है आपका दुबई में। और आज का आपका पहला प्रश्न ही यही निकल कर आता है कि दुबई के, आपको बताना है दुबई का राजधानी क्या है और दुबई में मुद्रा क्या इस्तेमाल की जाती है। ये दो चीज आपको कमेंट कर कर कमेंट बॉक्स में बताना है। ये आपका आज का पहला काम है, ठीक है। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 29 सितंबर का। इसका पूरा का पूरा pdf जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा success key98.in से। और एक बात, आज तीन बजे दोपहर में देखना क्लास मत भूलिएगा। कुछ सरप्राइज है आप सभी के लिए कि पूरे हफ्ते भर आपको कौन-कौन सा चैप्टर, आपका क्या-क्या कंसेप्ट, आपका क्या-क्या टॉपिक कंप्लीट करवाया जाएगा हर एक विषय में, ठीक है। सो जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी पापा का भी ख्याल रखिएगा, ठीक है। चलिए।